नमस्ते, मैं Ajay Bhola अर्श कैंपस में आपका स्वागत करता हूँ। आज यजुर्वेद का चौथा अध्याय हम पढ़ेंगे। इससे पहले हम आरंभ करें, अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली नोटिफिकेशंस आप तक अतिशीघ्र पहुंच जाएं। तो चौथे अध्याय के पहले हम विषय वस्तु कंटेंट्स देखेंगे क्या क्या हैं। जल की महिमा का वर्णन, सविता देव से पवित्र करने का अनुरोध, इच्छा पूर्ति के लिए देवताओं का आवाहन, यज्ञ के लिए संकल्प की प्रेरणा, सविता देव की प्रार्थना, यज्ञ मेखला से ऊर्जा प्रदान करने का निवेदन, अग्नि से याचना, अमृत स्वरूप जल बुरे कामों से रक्षा करने के लिए अग्नि से उपासना, यज्ञ में आराधनीय देव की अग्नि की स्तुति, मंत्र वाणी का स्वरूप, वाग देवी की स्तुति, सोम के लिए निवेदन, सविता देव की उपासना, सोम का स्वरूप, अग्नि की स्तुति, वरुण देव की स्तुति, सोम मित्र व वरुण आदि यज्ञ में आने का निवेदन। तो आइए आरंभ करते हैं। जिस यज्ञ स्थान पर सारे देवता प्रसन्न होते हैं, हम सभी यजमान उसी स्थल पर इकट्ठे हुए हैं। ऋग्देव, ऋग्वेद और सामवेद के मंत्रों से हम यज्ञ के पार जाते हैं। यजुर्वेद के मंत्रों से यज्ञ करते हुए हम धन और पोषण प्राप्त करते हैं। ये जल हमारे लिए शांतिदायी हो, दिव्य गुणों वाली औषधियाँ हमें रोगों से बचाएं, ये अस्त्र शस्त्र हिंसाकारी ना हो। जल हमारी माँ है, जल हमें शोधित करने की कृपा करे। घी से जो जल झरता है वह हमें पवित्र करने की कृपा करे। प्रवाहित होता हुआ जल सभी पापों को धो दे। जल से हम शुद्ध और पवित्र होते हैं। हे रेशमी वस्त्र, आप दीक्षात पसदेव का शरीर हो। आप कोमल, सुखद, कल्याणकारी व श्रेष्ठ रंग वाले हैं। आप, हम आपको करते हैं। आप गायों का दूध हैं, आप वर्चस्व देने वाले हैं, आप हमें वर्चस्व प्रदान कीजिए। आप वृद्ध की आंख की पुतली है, आप आंख देने वाले हैं, आप हमें आंख प्रदान कीजिए। आप चित्त के पति हैं, स्वामी हैं, आप हमें पवित्र कीजिए। आप वाणी के स्वामी हैं, आप हमें पवित्र बनाइए। दोष से रहित सविता देव हमें पवित्र करने की कृपा करें। सूर्य अपने किरणों से हमें पवित्र बनाएं। हे पवित्र पति, हम आपके पुत्र हैं, हम पवित्र होकर अपनी मनोकामना पूरी करें ताकि हम और अधिक यज्ञ करने के योग्य हो सकें। हे देवताओं, हम इस यज्ञ के आरंभ में अपनी इच्छा पूर्ति के लिए आपको आमंत्रित करते हैं। हे देवताओं, हम याज्ञिक यज्ञ करने वाले आशीर्वाद और यज्ञ फल की प्राप्ति के लिए आपका आह्वान करते हैं। हे यज्ञ देव, हम मन से यज्ञ करते हैं, उनके लिए स्वाहा। अंतरिक्ष लोक, स्वर्ग लोक व पृथ्वी लोक के लिए स्वाहा। हम वायु को यज्ञ के आरंभ में ही आहुति अर्पित करते हैं। अग्नि यज्ञ के संकल्प की प्रेरणा देने वाले हैं, उनके लिए स्वाहा। अग्नि यज्ञ की बुद्धि देते हैं, यज्ञ में मन को प्रेरित करते हैं, अग्नि के लिए स्वाहा। दीक्षा और तप की सिद्धि हेतु अग्नि को यह आहुति दी जाती है। सरस्वती देवी के लिए स्वाहा, पूषा देव के लिए स्वाहा, अग्नि के लिए स्वाहा, हे जल देव आपके लिए स्वाहा, संसार के पालक शंभु देव के लिए स्वाहा, स्वर्ग लोक के लिए स्वाहा, पृथ्वी लोक के लिए स्वाहा, विशाल अंतरिक्ष लोक के लिए स्वाहा। हम बृहस्पति के लिए हवि समर्पित करते हैं, उनके लिए स्वाहा। स्वीता देव सभी देवों का नेतृत्व करने वाले हैं, वे वर्णे श्रेष्ठ गुणों वाले हैं। हम उनकी मित्रता पाना चाहते हैं, हम उनसे सभी प्रकार के वैभव चाहते हैं, हम सब के लिए उनसे धन प्राप्ति की चाह रखते हैं, हम स्वर्गदायी वैभव चाहते हैं, हम प्रजा का पोषण करने के लिए धन चाहते हैं। स्वीता के लिए स्वाहा। हे ऋग्वेद के देव, हे सोमवेद के देव, हे शिष्य स्थित देव, हम यज्ञ में गाई गई ऋचाओं से आपका स्पर्श करें। आप ऋचाओं का ज्ञान करते समय हमारी रक्षा के लिए, हमारी रक्षा करने की कृपा कीजिए। आप आश्रयदाता हैं, आप हमें आश्रय देने की कृपा कीजिए। आपको नमस्कार, आप हमें कष्ट मत दीजिए। हे यज्ञ मेखला, आप अंगों को ऊर्जा प्रदान करती हैं, आप मुझे ऊर्जा धारण कराइए। आप सोम की नीवी हो, आप विष्णु को भी सुख प्रदान करती हैं, आप यजमानों को भी सुख प्रदान कीजिए। आप इंद्र की योनि हैं, आप खेती को समृद्ध दीजिए, आप वनस्पति को उन्नतिवान बनाइए। हमें यज्ञ की ऋचाएं गाते समय पाप से बचाने की कृपा करें। हे यजमानों, अग्नि ब्रह्म व यज्ञ हैं, आप उनके प्रति व्रत का पालन कीजिए। वनस्पतियां यज्ञ के योग्य हैं, हम बुद्धि की देवी को मानते हैं, हम सुख व मनोकामना की पूर्ति के लिए उपासना करते हैं, हम यज्ञवाही वाणी धारण करना चाहते हैं। श्रेष्ठ बुद्धि हमारे वश में रहे, जो देव मन में उपजते हैं मन को लगाते हैं। जो देव दक्ष संकल्प वाले हैं, वे देव यज्ञ में रक्षा करने की कृपा करें। वे देव हमारी रक्षा करने की कृपा करें। उन सभी देवों के लिए स्वाहा। हे देव, आप जल रूप हैं, हम आपका सेवन करते हैं। आप हमारा, आप हमारे पेट के भीतर सुख दीजिए। हमारे लिए जल क्षयकारी, क्षय रोगकारी न हो। जल हमारी सामान्य दिक्कतों को दूर करने वाले दिव्य अमृत स्वरूप एवं स्वादिष्ट हो। यज्ञ में वृत सत्य की बढ़ोतरी करने वाले हों। हे यज्ञदेव, पृथ्वी का शरीर यज्ञ करने योग्य है। हम इसमें जल छोड़ते हैं, प्रजा के लिए लाभदायी जल नहीं छोड़ते हैं। आप हमें इस पाप से मुक्त कीजिए। स्वाहा के रूप में छोड़ा गया जल पृथ्वी में प्रवेश करके पृथ्वी की मिट्टी में मिलकर एक मेघ हो जाए, आप ऐसी कृपा कीजिए। हे अग्नि, आप अच्छी तरह जागिए। हम यजमान भली भांति नींद का आनंद लेते हैं। आप हमारी रक्षा व हमें बुद्धि प्रदान कीजिए। आप हमें विविध कामों में लगाइए। फिर मन से आ गया, आयु पुनः आ गई, पुनः प्राण प्राप्त हो गए, पुनः आत्मा प्राप्त हो गई, पुनः नेत्र मिल गए, पुनः कान मिल गए। हे अग्नि, आप सबका कल्याण चाहते हैं, आप शरीर के रक्षक हैं, आपका दमन नहीं किया जा सकता। हे अग्नि, आप हमें पापों व बुरे कार्यों से बचाएँ। हे अग्नि, आप व्रत पालक देवताओं, मनुष्यों में पूजनीय एवं यज्ञ में आराधनीय हैं। हे सोम, आप हमें भरपूर धन दीजिए। आप हमें इतना धन दीजिए कि अपने साथ साथ हम लोगों का भला भी कर सकें। सविता देव धनदाता हैं, उन्होंने भी हमें बहुत धन देने की कृपा की है। हे अग्नि, आप चमकीले हैं, यह घी आपके शरीर को बढ़ा रहा है। चमकती और ऊपर उठती हुई आपकी लपटें और ऊपर आकाश तक जाएँ। हमने मन से वाणी धारण की है, यह वाणी और अधिक वेगवान व विष्णु को संतुष्ट करने वाली हो। हे अग्नि, आप सत्य स्वरूप हैं, आप हम भी आपके उस सत्य स्वरूप को पाएँ, अर्थात आप इसे हमारे शरीर में भी उपजाइए। हम आपका यह अनुशासन पा सकें, आपके लिए आहुति प्रदान करते हैं। आप चमकीले चंद्र अमृत व सब के देव हैं। हे मंत्रवाणी, आप चित्त मन धीर दक्षिण क्षत्रिय व यज्ञ करने के योग्य हैं। आप अदिति दोनों ओर से सिर वाली पूर्व व पश्चिम दिशा वाली एवं मित्र हैं। आपके पैरों में बंधन डालना चाहते हैं। इंद्र यज्ञ के अध्यक्ष हैं। हम उन्हें प्रसन्न करना चाहते हैं। हम पूषा देव से अनुरोध करते हैं कि वे यज्ञ के मार्ग की रक्षा करने की कृपा करें। हे वाग्देवी, आपको इंद्र के लिए सोम लेने जाना है। इसके लिए आपको माता पिता, भाई बहन, मित्रगण और पड़ोसी अनुमति प्रदान करने की कृपा करें। सोम लेने के बाद रुद्रदेव आपको हमारी ओर लाने व हमारा कल्याण करने की कृपा करें। आप सोम सखा को लेकर पुनः यहाँ आने की कृपा करें। हे वाग्देवी, आप वसु, अदिति, रुद्र तथा चंद्र, बृहस्पति, रुद्र और वसुगण के साथ साथ आपकी रक्षा करने की कृपा करें। बृहस्पति आपके श्रेष्ठ मन में रमण करने की कृपा करें। हे वाग्देवी, आप मूर्धन्य हैं। हम आपको देवताओं के यज्ञ में घी से भरी हुई हवि प्रदान करते हैं। आप पृथ्वी को श्रेष्ठ देवियों में स्थान रखती हैं। आप यह घी वाली आहुति स्वीकार कीजिए। आप धनवान हैं। आप हमें धन से हमें पोसिए। आप अपने धन से हमें वंचित मत कीजिए। हम आपके बंधु हैं। हे वाग्देवी, आप दक्षिणा के योग्य हैं। आपने बुद्धिपूर्वक हमें देखा है। आप हमारी आयु क्षीण कीजिए, यानी हमें दीर्घायु दीजिए, हमें दीर्घायु बनाइए। हे देवी, हम भी आपकी आयु क्षीण न करें। आपकी दया दृष्टि से हम वीर पुत्र पाएं। हे सोम, यह आपका गायत्री का भाग है। यह सोम के लिए त्रिष्टुप छंद का भाग है। यह हमारा सोम के लिए जगती छंद का भाग है। आप पुरोहित हमारी ओर से सोम के लिए यह निवेदन करें। आप सोम से यह भी निवेदन करें कि वह हमारे हैं। शुक्र आदि ग्रह उनके नियंत्रण में हैं। सोम विचार करके ही आपका चयन किया जाता है। हे सविता देव, आप स्वर्गलोक और पृथ्वीलोक के बीच में विराजमान हैं। आप विद्वान, सत्यवान व रत्नों के धाम हैं। आप विद्वानों द्वारा चाहे गए हैं। आप ऊंचाई की ओर जाने वाले हैं। चमकदार सुनहरे सुनहरे हाथों व श्रेष्ठ कार्यों वाले हैं। आप हम पर अपनी कृपा बनाए रखें। हम आपकी अर्चना करते हैं। हम प्रज्ञा हम प्रजा के लिए आपकी उपासना करते हैं। प्रजा सांस लेने में आपका अनुसरण करती है। आप भी प्रजा का अनुसरण करते हुए सांस लेने की कृपा करें।
हे सोम, आप चमकीले हैं, हम आपको चमकते हुए सोने से खरीदते हैं, अर्थात अपनाते हैं। आप चंद्रमा के समान मन प्रसन्न करने वाले हैं, आप अमृत जैसे हैं, गोरों और चमकते हुए तपस्वियों के शरीर प्रजापति के रंग जैसे हो जाएँ। आप परम पशुधन से आपको खरीदते हैं, हम परम पशुधन से आपको खरीदते हैं। आप हजारों का पालन पोषण करने में समर्थ हैं, आप हमारा भी पालन पोषण कीजिए। हे सोम, आप हमारे मित्र हैं, आप मित्रों का पालन पोषण करने वाले हैं। आप हमारी ओर पधारने की कृपा करें। आप इंद्रदेव की दाईं जांघ में प्रवेश करने की कृपा करें। आप सुखदाई, पाप के शत्रु, संसार के पालक, सुंदर हाथों वाले तथा कुश लोगों के पालक हैं। जिन जिन से जिन जिन से सोम को खरीदा जा सकता है, आप उन उनकी रक्षा करने की कृपा कीजिए। हे अग्नि, आप हमें पूरी तरह पाप से बचाने की कृपा करें। आप बुरे चरित्र वालों का वध करें। आप चरित्र सच्चरित्रवान को स्थापित करने की कृपा करें। हम आपकी उत्कृष्ट आयु से अपने श्रेष्ठ आयु के लिए आपकी अमरता का अनुसरण करते हैं। हे अग्नि, हम उस मार्ग का अनुसरण करें जो मंगलमय व सुगम हो, जिस पथ पर जाने से द्वेषियों का पूरी तरह नाश हो और हमें धन की प्राप्ति हो। हे आसन, आप पृथ्वी का त्वच की त्वचा हैं। आप यज्ञ वेदी पर विराजने की कृपा कीजिए। बलवान वरुण स्वर्ग लोक को माप लेते हैं, अंतरिक्ष लोक को माप लेते हैं, पृथ्वी लोक को माप लेते हैं। वे सभी लोकों में व्याप्त हैं, उनके व्रत भांत भली भांति शोभते हैं। वरुण ने अंतरिक्ष को ताना, बल व गायों में दूध की बढ़ोतरी की, यज्ञ में हृदय में यज्ञ शक्ति स्थापित की, अग्नि की स्थापना की। स्वर्गलोक में सूर्य को एक सूर्य को एवं पृथ्वी पर्वत पर सोम को स्थापित किया। हे वरुण देव, आप सूर्य के चक्षु हैं, आप अग्नि की आंख हैं। आप आंख की पुतली पर आरोहण की कृपा कीजिए। आप प्रकाशमान हैं, आप यहाँ शोभित होने की कृपा कीजिए। हे देवताओं, आप यजमान का कल्याण करने के लिए उनके घरों की ओर जाने की कृपा करें। आप भार वहन करने में समर्थ हैं, आप वीरों को सुख देते हैं, ब्रह्म ज्ञान हेतु प्रेरक हैं। आप रथ में जुड़ने की कृपा कीजिए। हे सोम, आप मेरा कल्याण कीजिए। आप भुवनपति हैं, आप विश्व के सभी धामों की ओर तेजी से प्रयाण करते हैं, यात्रा करते हैं। आप चोरों के ज्ञान का विषय मत होइए। यज्ञ के विरोधी लोग आपको न जान पाएं, सब और भ्रमण करने वाले आपको न जान पाएं, पापी भेड़िए आपको न जान पाएं। आप बाज के समान जल्दी जाइए, आप यजमान के घरों की ओर प्रस्थान कीजिए, वहाँ भली भांति सज्जित यज्ञशालाओं का प्रबंध है। मित्र देवताओं और वरुण देवता की आँखों से देखने वाले सूर्य को नमस्कार। सूर्य प्रकाशमान दूरदृष्टि वाले देवता से उत्पन्न वह स्वर्गलोक के पुत्र हैं। सूर्य के लिए नमन। यजमान को सूर्य के लिए यज्ञ करना चाहिए। यजमान को सूर्य के लिए स्रोत का पाठ करना चाहिए। हे शमिदेव, यज्ञ में काम आने वाली लकड़ी, आप वरुण का उत्थान करने वाले हैं। आप वरुण की गति के सर्जक हैं। आप उन्हें स्थिर करने वाले हैं। आप वरुण के यज्ञ का सदन, यज्ञ का बैठने का स्थान है। आप वरुण के यज्ञ के सदन में सुख से विराजने की कृपा कीजिए। हे सोम, जो यजमान यज्ञ में आपके धाम का भजन करते हैं, वे सभी यज्ञ स्थान आपको प्राप्त हों। आप घरों को स्फारित विस्तृत करते हैं। आप पार लगाने वाले श्रेष्ठ वीर व कार्यों कायरों के विनाशक हैं। आप हमारे यज्ञों यज्ञों में पहुंचने की कृपा कीजिए। तो इन्हीं इसी के साथ हमारा चौथा अध्याय पूर्ण होता है। आपके मंगल की कामना करते हुए हम कल फिर पांचवें अध्याय के साथ उपस्थित होंगे। तब तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।